तो दोस्तों आज हम लोग MEK में आ गए हैं और मरीन इंजीनियरिंग नॉलेज जो Gp Rating का कोर्स होता है उसमें हम लोगों ने पार्ट वन पढ़ लिया था। आज पार्ट टू यानी engine room machineries and duty का पार्ट टू पढ़ेंगे और इसमें आज वो चैप्टर ख़त्म हो जाएगा, यानी चैप्टर एक ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को कोई भी चैप्टर समझ में नहीं आता है, मैं पढ़ा रहा हूँ, तो डेफिनेटली डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर है, Instagram I'd है, वहाँ पर कमेंट करना है कि मेरे को ये क्वेश्चन समझ में नहीं आया, या स्क्रीनशॉट करके भेज देना, मैं डेफिनेटली वहाँ पर भी समझा दूंगा। और दोस्तों अगर आप एंट्रेंस एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हो Gp Rating या सीसीएमसी के लिए, तो मेरा जो दूसरा चैनल है उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसका नाम है Ansari Gs Academy, तो उसको भी आप लोग सब्सक्राइब कर लें क्योंकि वहाँ पर एंट्रेंस एग्जाम का प्रिपरेशन कराया जा रहा है, ठीक है। तो चलिए हम लोग दोस्तों अपना क्वेश्चन शुरू करते हैं। नंबर सिक्स टू क्वेश्चन है the give in the picture. बोल रहा है कि ये जो पिक्चर है वो किस चीज़ का पिक्चर है। तो देखिए ये जो मैंने आपको बताया था कि अगर क्लॉकवाइज में चलता है तो वैक्यूम का होता है, अगर सॉरी एंटी क्लॉक में चलता है तो वैक्यूम का होता है, और जो क्लॉकवाइज में चलता है वो प्रेशर का होता है। तो ये प्रेशर रेगुलेटर है, ठीक है। ये नहीं पूछा है बल्कि ये पूरा पूछा है, तो बहुत लड़के प्रेशर गेज मार देंगे, गलत है, प्रेशर रेगुलेटर है, ठीक है, तो याद रखिएगा, ठीक है। दोस्तों नंबर सिक्स थ्री क्वेश्चन है, what is the unit of electric resistance, यानी पूछ रहा है प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है, तो ओम होता है, सबको पता है कि प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है। नंबर सिक्स फोर क्वेश्चन है, pyrometer are commonly use for the, मैंने बोला था ना कि अगर पूछेगा कि टेम्परेचर मापने के लिए किसका यूज होता है तो थर्मोमीटर का, लेकिन जब बोलेगा एग्जॉस्ट टेम्परेचर यानी हाई टेम्परेचर मापने के लिए किसका यूज होता है तो पायरोमीटर, यानी एग्जॉस्ट टेम्परेचर मापने के लिए पायरोमीटर का यूज होता है। इस तरह भी पूछ सकता है कि एग्जॉस्ट टेम्परेचर किससे मापा जाता है, तो थर्मोमीटर और पारा पायरोमीटर दोनों रहेगा, लेकिन आपको पायरोमीटर पर ही क्लिक करना है। अभी नहीं, ये मैं आपको इसका इमेज दिखा देता हूँ, नहीं तो आप लोगों को बहुत परेशानी होगी क्योंकि ये इमेज में भी क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। इमेज में फटाक से क्वेश्चन पूछ देगा कि ये क्या है, पायरोमीटर। देखो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये इमेज, ये क्या आ गया भाई, पायरोमीटर इन शिप, देखो यही है, ठीक है, ये हूबहू यही इमेज होगा, ठीक है। मैंने इसको कैसे याद किया था कि इसका टोडी लंबा होता है, तो अगर इस तरह होगा ना तो समझो कि यही पायरोमीटर है। तो ये इमेज दिखाएगा और पूछेगा ये क्या है, तो आप याद रख लेना कि ये क्या है, तो पायरोमीटर है, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है, तो ये आपको याद करना एकदम ज़रूरी ही ज़रूरी है।
चलो अब आ जाते हैं नेक्स्ट अपने क्वेश्चन की तरफ, सिक्स फोर पे। आइडेंटिफाई द ए, देखो ये जो होता है ये दूसरा नाम है और ये जो है वो दूसरा नाम है। ये रॉड हो गया और रॉड पर क्या किया गया है तो पैकिंग लपेटा गया, तो इसका नाम हुआ पैकिंग, ठीक है। Number six six, the function of a filter, मैंने कितनी दफ़ा बनाया बताया है कि फिल्टर का मतलब होता है छानना। Trap the solid particle, trap का मतलब होता है पकड़ लेना या छान लेना, ठीक है। नहीं बोलते ट्रेप माने जाल में फंस गया, ट्रेप माने जाल में फंस जाना। तो पायरो, तो फिल्टर का क्या काम होता है, जितने भी सॉलिड पार्टिकल होंगे उनको क्या करना होगा, छान लेना, ठीक है, याद रख लीजिएगा आप, ठीक है। हम लोग आ जाते हैं यहाँ पर ट्रेप द सॉलिड पार्टिकल, ठीक है। आगे क्वेश्चन में हम लोग आ जाते हैं दोस्तों, नंबर सिक्स फोर सिक्स सेवन है, what maintenance task should be carried out the pump. बोल रहा है कि अगर आपको एक पंप दे दिया गया तो पंप में आप कौन कौन सा मेंटेनेंस का काम करेंगे। इम्पेलर को आप चेक करेंगे, वेयरिंग रिंग को भी आप चेक करेंगे, रोटेटेड द असेंबल को भी आप चेक करके उसका असेंबल करेंगे। Six two, most dangerous aspect of a oil fired boiler operation is, बोल रहा है कि जब ऑयल बॉयलर होता है तो उसमें सबसे डेंजर क्या चीज़ हो सकता है फायर के लिए, तो choking of a water level gauge glass. अगर वाटर लेवल गेज ग्लास में चॉकिंग हो जाए, यानी चॉकिंग का मतलब होता है जाम हो जाना, ठीक है, अगर जाम हो गया तो बहुत बड़ा फायर होगा। Six nine, which of the following is a not within the engine room, बोल रहा है कि इसमें से कौन सा चीज़ इंजन रूम में नहीं होता है। रेफ्रिजरेटर यानी फ्रिज होता है, फायर पंप भी होता है, फ्रेश वाटर जनरेटर भी होता है, फ्रिज रूम, जो फ्रीज रूम होता है वो क्या होता है तो गैली में होता है, ठीक है, गैली में, किचन में होता है। Seven zero, the unit of temperature is degree और सेंटीग्रेड, या फ़ारेनहाइट भी आप लिख सकते हो, ठीक है। बोल रहा है कि ये क्या है, तो देखो ये बॉल टाइप चेक वाल्व है। ये क्वेश्चन एकदम दिमाग में बैठा लो, जितना इमेज आ रहा है MEK और जीएसके में वो इमेज हंड्रेड परसेंट पूछेगा ही पूछेगा। ये आपका बॉल टाइप चेक वाल्व है, ठीक है। ये तो सब आंख बंद करके बताएंगे। Seventy two, identify the type of part, ये क्या है तो ये बटरफ्लाई वाल्व का पार्ट है, ठीक है। ये बताओ क्या है, ये देखो जब आप जाओगे ना तो यहाँ पर ये आपको दिखाई देगा, ये क्या है तो ये डुप्लेक्स फिल्टर है, ठीक है, ये ऑयल फिल्टर है। ये दोनों एक साथ काम नहीं करता है, ठीक है। अगर ये चौक हो जाता है तो इसको निकाल कर क्लीन किया जाता है, इसको निकाल कर मैंने खुद क्लीन किया, इसको निकाल कर क्लीन किया जाता है और ये हैंडल इधर घुमा दिया जाता है, यानी ये काम कर रहा है। फिर इसको क्लीन करके इसमें डाल देते हैं और फिर हैंडल को इधर घुमा देते हैं और ये वाला निकाल के लेके जाते हैं, दोनों एक साथ काम नहीं करता है। तो ये ऑयल फिल्टर है, ठीक है।
Seven four, what kind of washer is show in the picture. बोल रहा है कि ये किस टाइप का वाशर है, तो देखो ये क्या है, स्प्रिंग टाइप का है, स्प्रिंग वाशर है। Seventy five, air compressor is the part of dash system. तो कॉम्प्रेस्ड एयर, जो एयर कंप्रेसर होता है वो किस सिस्टम का पार्ट होता है, तो कॉम्प्रेस्ड एयर का, यानी वो हवा को प्रेशराइज करके भेजता है। ये देखो ये पूछ रहा है ना ये क्या है, ठीक है, name the pins show the below in the image, ठीक है, ये डुअल स्पिन है, ठीक है, ये डुअल स्पिन है, किसी भी पार्ट को असेंबल करने में इसका यूज़ होता है। Seventy seven, reciprocating is the part of dash system, तो बिल्ज सिस्टम, यानी रेसिप्रोकेटिंग जो पंप होता है वो कौन सिस्टम में काम करता है, तो बिल्ज में। मैंने आपको बताया था बैलास्टिंग और डी बैलास्टिंग बिल्ज में ही किया जाता है। Seventy eight, air compressor is related to the starting of a main engine. देखो बोल रहा है कि एयर कंप्रेसर का यूज क्या होता है, तो ह्यूमन वेस्ट में नहीं होगा, स्टोरेज वेजिटेबल में ये कंप्रेस्ड एयर का क्या यूज होगा, स्टेयरिंग में एयर कंप्रेसर क्या यूज होगा, लेकिन मेन इंजन स्टार्ट करने में एयर कंप्रेसर का यूज होता है। ये पूछ रहा है इमेज में ये क्या है, तो सबको पता है कि ये नीचे इधर से पाइप आ रहा है, इसको रोकने के लिए यहाँ पर कंट्रोल करने के लिए वाल्व बनाया गया, तो प्यूरीफायर होगा नहीं, बलास्ट पंप होगा नहीं, वाटर कूलर होगा नहीं, तो ये क्या है, एक टाइप का वाल्व है। हाँ ये देखो ये प्रेशर गेज है, देखो ये कांटा इधर से है ना, क्लॉकवाइज में अगर कांटा चलेगा यानी नंबरिंग इधर से होगा एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये प्रेशर गेज होगा। अगर नंबरिंग इधर से होगा एक दो तीन चार पाँच, तो ये वैक्यूम गेज होता है, ठीक है। तो ये नंबरिंग क्लॉकवाइज है तो ये क्या हो जाएगा आपका pressure gauge. 81 most common use of a cock is gauge glass. Cock माने आप समझते हैं क्या होता है, कॉक का मतलब होता है देखो जो तीन डायरेक्शन से इस तरह इस तरह, ठीक है, यानी इधर से भी जाएगा, इधर से भी जाएगा, इधर से भी जाएगा, तो उसको बोलते हैं कॉक। गेज ग्लास में सबसे ज़्यादा यूज होता है। 82 levers handle is an actuator of the butterfly valve और वॉल्व। वाल्व बोल रहा है कि किस वॉल्व में लीवर होता है, ठीक है, यानी उसको दबाकर दाएं बाएं घुमा सकते हैं। तो गेट वॉल्व में तो हैंड व्हील होता है, सेफ्टी वॉल्व में भी तो होता ही नहीं है, ग्लोब वॉल्व में भी हैंड व्हील होता है, लेकिन ये बटरफ्लाई वॉल्व में होता है। ये देखो ये क्या है, ये आप लोगों ने जीएसके में भी पढ़ा होगा इमेज। ये बाबू है टर्न बक्कल है, अगर यही पूरा भर दिया जाता है तो वो बोतल स्क्रू हो जाता है, लेकिन ये क्या है बाबू, टर्न बक्कल है, ठीक है। 84 most common use of a fire hydrant is the deck water line. देखो जो फायर हाइड्रेंट होता है ना वो सबसे ज़्यादा कहाँ लगाया जाता है, पहले मैं तुमको बता देता हूँ बाबू कि फायर हाइड्रेंट देखने में होता कैसा है, ठीक है। पहले आप लोग देख लो कि फायर हाइड्रेंट देखने में होता कैसा है, नहीं तो आप लोग को समझ में नहीं आएगा। फायर हाइड्रेंट डेक में होता है, जब आप डेक में काम करने जाओगे ना फायर हाइड्रेंट, जब आप डेक में काम करने जाओगे ना बाबू तो फायर हाइड्रेंट वहीं पर लगा होता है। देखो ऐसा ही होता है फायर हाइड्रेंट, देखो ये सेम होता है डेक में, ऐसा ही फायर हाइड्रेंट लगाया जाता है। उसको ओपन करोगे तुरंत उसमें से क्या होगा तो एयर, हवा निकलना शुरू होगा। मेनली यही होता है फायर हाइड्रेंट, ठीक है। इसमें हम लोग क्या करते हैं तो होज लगाते हैं, होज पाइप, और इससे हम लोग काम करना शुरू करते हैं, ठीक है। तो फायर हाइड्रेंट सबसे ज़्यादा इसी में होता है, ठीक है। डेक वाटर लाइन में होता है fire hydrant. 85, which of the following is a not part of a pump. बोल रहा है कि कौन पंप का भाग नहीं है, तो गियर भाई पंप का पार्ट होगा, रेसिप्रोकेटिंग भी पंप का पार्ट है, स्क्रू भी पंप का टाइप है, गियर पंप होता है, रेसिप्रोकेटिंग पंप होता है, स्क्रू पंप होता है, सेंट्रीफ्यूगल पंप होता है, लेकिन ये नॉन रिटर्न क्या होता है तो वाल्व होता है, ठीक है। तो ये पंप का टाइप नहीं है। 86, boiler is related to, boiler से क्या पैदा होता है तो बॉयलर से भाप बनता है, और भाप को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, स्टीम बोलते हैं। तो ह्यूमन वेस्ट कहाँ से निकालेगा, स्टेयरिंग भी तो नहीं है, वेजिटेबल भी नहीं है, तो ये क्या स्टीम जनरेशन यानी स्टीम को बताएगा। और ये तो सबको पता ही है क्या है, ये है बाबू वाटर कूलर, ठीक है। इसको हीट एक्सचेंजर भी आप बोल सकते हो। 88, आइडेंटिफाई द पार्ट ऑफ, देखो ये क्या है तो ये देखो ये आपका एयर कंप्रेसर है, ठीक है, टेंडम टाइप एयर कंप्रेसर है, और इसमें ये क्या लगा हुआ है तो ये साइड ग्लास है, ठीक है। ये बताता है कि प्रेशर हाई है कि लो है। देखो ये स्क्रू पंप है बाबू, ये किस टाइप का पंप है अगर इसमें देख लो, अगर ऐसा ऐसा दिखाई देगा ना तो ये स्क्रू पंप है। ये देखो क्या है बाबू, ये थ्रेड है, ठीक है, और ये थ्रेड, ये थ्रेड है, ठीक है, थ्रेड, और ये थ्रेड क्या है, एक्सट्रैक्टर है, यानी थ्रेड अगर अंदर फंस जाएगा ना तो उसको निकालेगा, thread extractor. Nine one, main engine is the part of dash system, तो प्रोपल्सन सिस्टम, याद रखना प्रोपल्सन सिस्टम क्या होता है तो अगर प्रोपेलर, प्रोपेलर को घुमाता है इसलिए उसको प्रोपल्सन सिस्टम कहते हैं। ये क्या है बाबू, दिखाई दे रहा है, बुखार मापने वाला है, थर्मोमीटर, ठीक है। पायरोमीटर मत मार देना, पायरोमीटर कैसा होता है मैंने आपको बताया है, इस तरह नंबरिंग होता है, एक लंबा सा पूंछ होता है, तब वो पायरोमीटर होगा। The valve shown below is the storm valve, हाँ ये स्टॉर्म वाल्व है, सही बात है, ट्रू है। Nine four, the unit of power is kilowatt, सबको पता है कि पावर, पावर यानी शक्ति, तो शक्ति का मात्रा क्या होता है, किलोवाट होता है। Nine five, the unit of sounding is metre and centimetre. Sounding, sounding का मतलब होता है लिक्विड, तो लिक्विड को हम लोग कैसे मापेंगे, अंदर जब जाएगा तो बताएंगे ना कि कितना मीटर है कितना सेंटीमीटर। अभी मत समझो कि भाई तेल हुआ तो हम लोग अपना घर में तो तेल लीटर में मापते हैं, जहाज पर लीटर में नहीं मापते हैं। अगर पा किसी भी टैंक में लिक्विड होता है तो उसको लीटर में नहीं माप सकते, उसको मीटर में या सेंटीमीटर में हम लोग मापते हैं।
Nine seven, most common use of a non return valve, bilge line में, बिल्ज लाइन में नॉन रिटर्न वाल्व का ही यूज़ किया जाता है, ठीक है। Nine seven, the instrument needed provided for the measuring the water level in a boiler. Gauge glass पहले ही मैंने बताया था कि बॉयलर में किसका यूज किया जाता है, तो गेज ग्लास का यूज किया जाता है। ये किस टाइप का बल्ब है बाबू, तो ये बॉल बल्ब है, इधर भी जाएगा इधर भी जाएगा, तो ये बॉल बल्ब है। ये पूछ रहा है कि जो ये नीचे ये क्या है, तो ये लॉकिंग वाशर है, ठीक है, लॉकिंग वाशर। हंड्रेड की बात कर लेते हैं। The function of centrifugal separator, देखो सेंट्रीफ्यूगल सेपरेटर का दूसरा नाम होता है ऑयल प्यूरीफायर। ये ऑयल को क्या करता है, तो प्यूरीफायर करता है। तो देख रहे हो कैसे घुमा के पूछ रहा है, इसका दूसरा नाम पूछ दिया सेंट्रीफ्यूगल सेपरेटर, यानी सेंट्रीफ्यूगल सेपरेटर बोले तो समझो कि प्यूरीफायर के बारे में पूछ रहा है। तो सेपरेट सॉलिड एंड लिक्विड, ठीक है। ये क्या है, ये क्या है, देखो ये टेंडम टाइप एयर कंप्रेसर है, ठीक है, या इसको एयर कंप्रेसर भी बोल सकते हो, ठीक है। ये आपका एयर कंप्रेसर है। और याद रखो हमसे सर्वेयर क्या पूछा था पता है, हमसे पूछा था ये काला वाला, ये बताओ क्या है, हमने बोला सर फिल्टर है, बोला ठीक है जाओ, ये फिल्टर होता है, ठीक है। One zero two, how many gauge glasses are provide in the oil fire boiler. हमेशा दो, जो बॉयलर होता है ना, बॉयलर में हमेशा दो गेज ग्लास होता है। दो ग्लास इसलिए होता है ताकि वो सेफ्टी बताता है कि दोनों में अगर वाटर लेवल सेम रहेगा इसका मतलब कि सही काम कर रहा है, ठीक है, इसलिए हमेशा दो होता है। One zero three, which of the following is within the engine room. बोल रहा है कि इसमें कौन सा चीज़ इंजन रूम में होता है, तो C O two room engine room में क्या होता है, तो आउटसाइड इंजन रूम होता है। पेंट रूम फॉक्सल में होता है, कार्गो पंप रूम वो भी इधर होता है, प्यूरीफायर रूम होता है, बाप रे सबसे ज़्यादा गर्मी होता है तो प्यूरीफायर रूम है बाबू, वहाँ का टेम्परेचर पचास डिग्री तक रहता है, सबसे ज़्यादा गर्मी। वहाँ पर अगर ठंडा फ्रिज का पानी लेके जाओगे ना, पाँच मिनट में वो गर्म हो जाएगा। ये देखो ये क्या है, यही ऑयल प्यूरीफायर रूम है। इसी में एक दिन हम लोग को पेंट करने के लिए मिला था, हमको और वाइपर सर को बहुत परेशान हो गए थे लोग, पाँच पाँच मिनट पेंट करके भाग जा रहे थे, इतना गर्मी हो रहा था। ये प्यूरीफायर रूम है, सबसे ज़्यादा गर्मी यहीं पर होता है इंजन रूम में। One zero five, the instrument needed provide for the measuring the length steel scale. Steel scale से हम लोग क्या करते हैं, तो लेंथ मापते हैं, ठीक है। One zero six, purifier is the part of dash system, तो फ्यूल ऑयल सिस्टम। प्यूरीफायर का यूज क्या होता है, फ्यूल को प्यूरीफायर करना। Main function of purifier on a ship is purifier fuel and lubricating oil. Purifier का काम क्या होता है, तो फ्यूल ऑयल को और लुब्रिकेटिंग यानी लूब, लूब ऑयल को क्या करना, तो साफ करना, प्यूरीफायर करना, शुद्ध करना। One zero eight, the function of valve is, valve का क्या काम होता है, पहले ही मैंने बताया किसी भी लिक्विड या गैस चीज़ को कंट्रोल करना, तो कंट्रोल फ्लो, फ्लो माने बहाव को कंट्रोल करना। One zero nine, spring is the actuator of the safety valve. Spring क्या होता है, तो स्प्रिंग एक टाइप का सेफ्टी वाल्व है।
One zero one, sorry one zero one one zero bar is the unit of pressure. उस टाइम पूछा था कि pressure is the unit of KG per centimetre square, ठीक है, उल्टा पूछ दिया। One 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 fresh water generator is related to, fresh water क्या करता है? सी वाटर को फ्रेश वाटर में कन्वर्ट करता है, तो इवोपरेटर यानी भाप के द्वारा कन्वर्ट करता है। One one two hydraulic device is an actuator of exhaust valve. One one three most common use of butterfly bulb ballast line, याद रखना है बटरफ्लाई बल्ब सबसे ज़्यादा बैलास्ट लाइन में यूज होता है। One one four the function of air bottle is store air. जो एयर बोतल होता है उसमें कंप्रेस्ड एयर को क्या करते हैं? स्टोर करके, जाम करके, जमा करके रखते हैं। One one five boiler is the part of dash steam generation and distribution. Boiler का क्या काम होता है? बॉयलर का काम होता है स्टीम यानी गर्मी को पैदा करना और गर्मी को स्टोर करके रखना। The unit of capacity is the cubic metre और लीटर। कैपेसिटी क्यूबिक मीटर, घनत्व का मात्रा क्यूबिक मीटर होता है, ठीक है। One one seven how many safety valve in provided the steam boiler? Two, हम पहले ही बताया था कि सेफ्टी वाल्व दो होता है। One one two which instrument is use for centering centering and object the lathe chuck dial gauge. देखो बोल रहा है कि कौन सा इंस्ट्रूमेंट हम लोग यूज करेंगे लेथ मशीन पर सेंटरिंग करने के लिए। तो लेथ मशीन पर कभी भी हम लोग जॉब लगाते हैं, जॉब लगाकर उसको सेंटरिंग करते हैं ना, तो क्या यूज करते हैं? तो डायल गेज का यूज करते हैं। ये पूछ रहा है किस टाइप का पंप है, ये सेंट्रीफ्यूगल पंप है। कभी भी ऐसा दिया हो तो समझ जाना ये कौन सा पंप है बाबू, centrifugal. One two zero the instrument needed provide for measuring the diameter. Diameter किससे मापते हैं? तो माइक्रोमीटर से किसी भी चीज़ का हम लोग डायमीटर मापते हैं। ये देखो पूछ रहा है किस टाइप का वाल्व है, तो screw down non return valve है। One two two which of the following is the not the job of engine room rating. बोल रहा है कि ये कौन सा काम इंजन रूम रेटिंग का जॉब नहीं है। असिस्ट द वॉच कर सकता है, पेंट इंजन रूम को कर सकता है, मेंटेनेंस में काम कर सकता है, operating the main engine, main engine को ऑपरेट नहीं कर सकता है। देखो ये दोनों तरफ से गियर है ना, तो ये कौन सा पंप हो जाएगा? गियर पंप हो जाएगा। ये देखो चेक टाइप ग्लोब वाल्व, ये कौन सा वाल्व हो गया? Globe valve. One two five function of the level gauge is indicating the level. Level gauge का क्या यूज होता है? तो कितना लेवल है उसको क्या करेगा? इंडिकेट करेगा। ये देखो ये क्या सा है, तो ये पॉकेट थर्मामीटर है, ठीक है। इसको थर्मामीटर भी बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसको पॉकेट थर्मामीटर बोलोगे तो अच्छा रहेगा। ये इमेज पूछेगा ही पूछेगा।
One two seven oil cargo discharging from the tankers using the centrifugal pump. जो भी हम लोग कार्गो का टेकिंग और डिस्चार्जिंग करते हैं वो सेंट्रीफ्यूगल पंप से ही करते हैं। One two eight the instrument needed provide for the measuring the pressure in a boiler. तो प्रेशर गेज से किसी का भी हम लोग प्रेशर माप सकते हैं। देखो मैंने बोला था ना कि ये इमेज आएगा क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये क्या है? तो पायरोमीटर है, ये हाई टेम्परेचर मापने के लिए यूज होता है। चलो तो आज हम लोग का चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट हो गया। तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया है कि मेरा दूसरा चैनल है वो है Ansari Gs Academy, जहाँ पर आपको एंट्रेंस एग्जाम का प्रिपरेशन कराया जा रहा है, उसको भी जाकर आप लोग सब्सक्राइब कर लें। और पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो मैं परचेस करवा दूंगा, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं है। पहले मैं बताता हूँ, बाद में मत बोलना कि अंसारी ये कर रहा है वो कर रहा है। भाई लेना है तो लो, नहीं लेना है तो मत लो, यहीं से प्रिपरेशन करो, ठीक है। तो ऑल द बेस्ट.